हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं बात करने वाला हूं कि नेवी की SSG टीम यानी कि Special Science Group ने ऐसी क्या चीज बनाई है जो कि शिचिबुकाई को रिप्लेस करने का दमखम रखता है। तो आइए फिर शुरू करते हैं। वन पीस की दुनिया में पावर लेवल को मेंटेन करने के लिए वर्ल्ड गवर्नमेंट ने ताकतवर पायरेट से हाथ मिलाया और शिचिबुकाई सिस्टम का निर्माण किया। लेकिन समय दर समय पर शिचिबुकाइयों ने यह दिखाया है कि आप उनसे काम तो निकलवा सकते हैं लेकिन आप उन्हें कंट्रोल नहीं कर सकते हो। इसके बाद मैदान में आते हैं डॉक्टर वेगापंक, जिन्होंने पैसिफिस्टा का निर्माण किया, जो एक ऐसी आर्मी है जिसे कि नेवी कंट्रोल कर सकती है और उनसे जो करवाना चाहे वो करवा सकती है। और अगर हम लोग टाइम स्किप से पहले देखें तो ये काफी ज्यादा पावरफुल थे और ये किसी भी फर्स्ट जनरेशन को क्रू को धरने की पावर रखते थे। लेकिन जब बात कर लें दो साल का टाइम जब बीत गया, यानी कि टाइम स्किप के बाद ये पैसिफिस्टा रोबोट्स बिल्कुल बेकार हो गए, क्योंकि ये अब किसी का भी कुछ नहीं बिगाड़ सकते थे। गवर्नमेंट की थोड़ी सी चिंताएं तो बढ़ी, लेकिन अभी भी उनकी निगाहें शिचिबुकाई के ऊपर टिकी हुई थी। वो ताकतवर तो थे लेकिन उन्हें कंट्रोल कर पाना नामुमकिन था और कुछ लोग तो अपनी पोजीशन का फायदा भी उठाते थे, जैसे कि ब्लैक बियर्ड, लॉ, क्रोकोडाइल और डोफ्लामिंगो। इसके बाद ड्रेस रोजा में डोफ्लामिंगो के हारने के बाद इस शिचिबुकाई सिस्टम को हटाने की काफी ज्यादा पैरवी करी गई और एट the and शिचिबुकाई सिस्टम को हटा भी दिया गया। लेकिन फिर नेवी एक नई चीज के साथ आती है और हमें बताया जाता है कि SSG टीम यानी कि Special Science Group ने एक ऐसी चीज बनाई है जो कि शिचिबुकाई को रिप्लेस कर देगा। तो वो क्या चीज हो सकती है, तो आइए फिर शुरू करते हैं। दोस्तों हम लोग चलते हैं पंक हैजार्ड में, जहां पर हमें बताया गया कि वर्ल्ड गवर्नमेंट काफी टाइम से कोशिश कर रही है कि जायंट्स उनकी मिलिट्री पावर का हिस्सा बने, लेकिन वो लोग ऐसा करने में हर बार नाकामयाब रहे, जिसके बाद इस एक्सपेरिमेंट को बंद कर दिया गया। लेकिन जब हम लोग वानो पहुंचे तो वहां पर हमने नंबर्स को देखा और इसके बाद बिग मॉम ने कंफर्म किया है कि ये जो नंबर्स हैं इन्हें पंक हैजार्ड में बनाया गया है और ये सारे ही फेल एक्सपेरिमेंट थे। इसका मतलब कि वर्ल्ड गवर्नमेंट यानी कि साइंस ग्रुप जो है नेवी का, वो एंशिएंट जायंट्स को बनाने में कामयाब हुआ था, लेकिन वो इन्हें कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे। जैसा कि हमने देखा भी है कि जो नंबर्स हैं वो बस तबाही मचाते हैं, और जब ये तबाही मचाते हैं तो ये भूल जाते हैं कि अपनी टीम का कौन है और विपक्षी टीम का कौन है, तो ये कभी-कभार अपने दोस्तों को भी उड़ा देते हैं। तो ये थोड़ी सी चिंता की बात थी, जिस वजह से इसे फेल प्रोजेक्ट बोला गया। वेगापंक जब पंक हैजार्ड में एक्सपेरिमेंट कर रहा था तो उसके पास एंशिएंट जायंट का कोई भी नमूना नहीं था जिसे वो लाइनेज फैक्टर की मदद से क्लोन कर सके। लेकिन समय बीता, फिर वेगापंक या फिर वेगापंक की टीम को एंशिएंट जायंट मिला और उन्होंने फिर लाइनेज फैक्टर की मदद से उसे क्लोन किया और उन्होंने एक एंशिएंट जायंट की आर्मी तैयार कर दी। तो अब सवाल ये उठता है कि उनके पास ये एंशिएंट जायंट आया कहां से? वन पीस की दुनिया में हमें अभी तक दो एंशिएंट जायंट दिखाए गए हैं। पहला है ओर्स और दूसरा है ओर्स जूनियर। तो सबसे पहले शुरू करते हैं ओर्स जूनियर कि ये मरीन को कैसे मिला होगा। जैसा कि आप लोग जानते हो कि ओर्स जूनियर हमेशा से ही व्हाइट बियर्ड के अंडर में रहा है जब से वो एस को मिला था। तो नेवी कभी भी ओर्स जूनियर के ऊपर हाथ नहीं डाल सकती थी। लेकिन मरीन फोर्ड में हमने ओर्स जूनियर को देखा था और लास्ट टाइम हमने उसे देखा था वो खून से लथपथ था और बेहोश था या फिर शायद मर भी गया था। तो अब सवाल ये उठता है कि जब वॉर खत्म हुई थी तो शंक्स ने बोला था कि हमें व्हाइट बियर्ड दे दो और एस दे दो और हम यहां से चले जाएंगे। दोस्तों ओर्स को उठाना, एक शिप पर लादना या फिर उसे खींचना काफी ज्यादा मुश्किल था। तो क्या पता वो लोग उसे वहीं पर छोड़ गए हों, जिसके बाद वो बॉडी पहुंच गई हो वेगापंक के हाथों में और उन्होंने एंशिएंट जायंट बना डाला हो। अगर उन्हें ओर्स जूनियर नहीं मिला तो उन्हें ओर्स मिल गया होगा, क्योंकि थ्रिलर बार्क में हमने देखा था कि बार्थोलोमियो कुमा वहां पर आया था और जब वो नेवी के बेस में वापस गया होगा तो क्या पता उसने वेगापंक से ओर्स के बारे में जिक्र किया हो। और फिर अगर हम लोग मरीन फोर्ड में देखें तो गैको मोरिया ने ओर्स जूनियर में अपना इंटरेस्ट दिखाया था। दूसरी चीज, जब मरीन फोर्ड खत्म हो गई थी तो डोफ्लामिंगो को ऑर्डर दिए गए थे कि जाके गैको मोरिया को मार दो, और वजह क्या थी? क्योंकि गैको मोरिया कमजोर है। दोस्तों क्या कमजोर होना एक कारण है कि उसे जान से मार दिया जाए? क्योंकि अगर हम लोग बोआ हैंकॉक की तरफ देखें तो उसने तो पक्ष ही पलट दिया था, वो लूफी की तरफ से लड़ने लग गई थी। तो क्या उन्हें बोआ हैंकॉक को जान से मारने का ऑर्डर नहीं देना चाहिए था? तो ऐसी नाइंसाफी गैको मोरिया के साथ ही क्यों?
क्योंकि दोस्तों गेको मोरिया ने ओर्स को छुपा रखा था और जब ये बात नेवी को पता पड़ी, वर्ल्ड गवर्नमेंट को पता पड़ी, तो उन्हें बुरा लगा, क्योंकि वो बहुत सालों से मेहनत कर रहे हैं कि वो एंशिएंट जायंट्स की एक आर्मी बना सकें। उनके पास एक सब्जेक्ट नहीं था जिसे गेको मोरिया ने छुपा कर रख रखा था और वही चीज उसे उसके मौत के करीब ले गई। तो मरीन को या तो ओर्स मिला या फिर ओर्स जूनियर मिला। इसके बाद लाइनेज फैक्टर क्लोन जैसे कि जज करता है, उसकी मदद से इन्होंने एंशिएंट जायंट की एक आर्मी बना डाली। तो अब सवाल ये उठता है कि क्या ये आर्मी शिचिबुकाई को रिप्लेस करने का पावर रखती है? तो जवाब होगा कि नहीं सर, अभी ये आर्मी शिचिबुकाई को रिप्लेस करने की पावर नहीं रखती है। लेकिन जरा हम लोग वेगा पंक की एक और क्वालिटी पर नजर डालते हैं। वेगा पंक को वन पीस की दुनिया में इस टाइम सबसे ज्यादा डेविल फ्रूट के बारे में नॉलेज है और उसने एक आर्टिफिशियल डेविल फ्रूट भी बनाया था जो कि बहुत ही ज्यादा सफल था, लेकिन उसे उन्होंने एक फेल प्रोजेक्ट का नाम दे दिया। जरा हम लोग उस फ्रूट पर नजर डालते हैं। जब उस फ्रूट को मोमो ने खाया तो अभी तक हमें उसमें बस एक दो ही डिसएडवांटेज नजर आए हैं, जैसे कि मोमो जब घबरा जाता है तो वो ड्रैगन में ट्रांसफॉर्म हो जाता है, जब वो शॉक हो जाता है तब वो ड्रैगन में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। मतलब कि कभी कभार ना चाहते हुए भी मोमोनोसुके एक ड्रैगन में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। तो कुल मिलाकर देखें तो वो डेविल फ्रूट सीजर क्लाउन के बनाए हुए आर्टिफिशियल डेविल फ्रूट से बहुत ही ज्यादा कमाल का था। तो देखिए, अगर नेवी को एक पावरफुल आर्मी बनानी है जो कि शिचिबुकाई सिस्टम को रिप्लेस कर सके, तो मेरे ख्याल से वेगा पंक ने ओर्स को डेविल फ्रूट की पावर भी दी होगी। तो अब सवाल ये उठता है कि वेगा पंक के पास डेविल फ्रूट का स्रोत है कौन-कौन? देखिए, मरीन, इम्पेल डाउन और सीपी जीरो, इन सब पे अगर हम लोग नजर डालें तो यहां पर हमें बहुत ही कमाल के डेविल फ्रूट मिलते हैं। अब आप सोचिए कि कोई ओर्स आकाइन्यू की पावर को यूज कर रहा है तो सोचिए वो कितना ज्यादा पावरफुल होगा। अभी तो मैंने बस एक ही जायंट की बात करी है, अभी किजारू है, फुजितोरा है, रोक्योग्यू है, इम्पेल डाउन का मैगलन है। सोचिए इम्पेल डाउन में और कैदी भी होंगे, उनका डेविल फ्रूट, और सोचिए सीपी जीरो से कोई और फ्रूट, और सोचिए दोस्तों एक आर्मी जो कि डेविल फ्रूट की पावर को यूज कर सकती है, उनमें कमाल की फिजिकल स्ट्रेंथ है, मार्क झेलने की ताकत है। अब आप सोचिए एक आर्मी जो कि डेविल फ्रूट को यूज कर सकती है, वेगापंक सी स्टोन का भी बहुत बेहतरीन तरीके से यूज कर सकता है। क्या पता कोई और वेपन का भी यूज करते हुए नजर आए। तो आप खुद सोचिए, एक आर्मी है जो कि डेविल फ्रूट्स की पावर यूज करती है, मिनट से पहले किसी भी आइलैंड को तबाह करने की पावर रखती है, वो आर्मी वाकई में शिचिबुकाई सिस्टम को रिप्लेस करने का दमखम रखती है। तो फिर मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोरोना से सावधान, गुड बाय।